Hello everyone, welcome to my channel Siyat ASHOK. Friends, आज हम RURAL के MODULE B में CHAPTER 10 का PART II करेंगे। तो यहाँ पर हम केसीसी स्कीम के बारे में बात करने वाले हैं। दो पार्ट में ये निपटेगा, PART II एंड PART III दोनों लगेंगे केसीसी को आ, समझने में। तो यहाँ शुरुआती बातें करेंगे हम केसीसी के बारे में। Features of Kisan credit card scheme. KCC के बारे में थोड़ी बहुत बातचीत हमने पिछले लेक्चर यानी PART I में भी कर ली थी। अब यहाँ पर और डिटेल में चर्चा करने जा रहे हैं। Kisan credit card has emerge as innovative credit delivery mechanism to meet the production credit requirement of the farmers in timely and hassle free manner. तो केसीसी जो है किसान क्रेडिट कार्ड, वो एक इनोवेटिव क्रेडिट डिलीवरी मैकेनिज्म के तौर पर उभर करके आया है, खास करके प्रोडक्शन क्रेडिट यानी क्रॉप लोन के लिए, ठीक है, रिक्वायरमेंट ऑफ द किसानों की किसानों की ज़रूरतों को, लोन की ज़रूरतों को समय से और बिना किसी परेशानी के पूरा करने के लिए क्रेडिट ये केसीसी एक अच्छा जो है क्रेडिट मैकेनिज्म बन करके सामने आता है। The scheme is under implementation in entire country by vast institutional credit framework in involving commercial bank, RRB, cooperating bank and has received wide acceptability amongst bankers and farmers. तो ये जो स्कीम है वो पूरे देश में इम्प्लीमेंट हो रही है अच्छे तरीके से, जिसमें काफ़ी सारी क्रेडिट इंस्टीट्यूट लगे हुए हैं, कमर्शियल बैंक जुटा हुआ है, आरआरबी लोन दे रहे हैं, कोऑपरेटिव्स दे रहे हैं, और ये बैंकर्स और किसानों के बीच में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है, एक्सेप्टेबल भी है, ठीक है। Government of India ministry of finance constituted a working group to review the KCC scheme. तो केसीसी स्कीम को रिव्यू करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया। Based on the recommendation of working group which were accepted by government of India, following guidelines are issued. तो वर्किंग ग्रुप की रिकमेंडेशन के आधार पर कुछ जो गाइडलाइंस हैं वो इशू की गई, मतलब उन्होंने रिव्यू किया फिर नई गाइडलाइंस इशू की। उसके हिसाब से हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी गाइडलाइन आई हुई हैं। अप्लीकेबिलिटी ऑफ स्कीम की हम बात करें, स्कीम अप्लीकेबल कहाँ है। Revised KCC scheme is to be implemented by commercial bank, RRB and cooperative bank, ठीक है। तो रिवाइज जो नई केसीसी स्कीम है उसको इम्प्लीमेंट करने की जिम्मेदारी कमर्शियल बैंकों को, कोऑपरेटिव्स को और आरआरबीज को दी गई है। ऑब्जेक्टिव और पर्पज़ क्या है इस स्कीम का? Kisan credit card scheme eight aims at providing adequate and timely credit support from the banking system under a single window to farmers for their cultivation and other need as indicated below. तो केसीसी स्कीम जो है उसका काम क्या है? बैंकिंग सिस्टम से जो किसान हैं उनको पर्याप्त मात्रा में और समय से जो है लोन की सुविधा को प्रोवाइड करना। सिंगल विंडो मतलब एक ही जगह पर, सिंगल विंडो ऑपरेटर्स होते हैं बैंकों में, ठीक है, एक ही जगह पर सारे काम हो जाना, ठीक है, ताकि किसान जो है अपनी खेती वगैरह कर सकें, उनकी जो ज़रूरतें उनको पूरा किया जा सके। अब उनकी किसानों की नीड्स में क्या क्या आता है? Short term credit requirement for cultivation of crop, आपको फसल की जो है प्रोडक्शन के लिए शॉर्ट टर्म क्रेडिट रिक्वायरमेंट हो सकती है। पोस्ट हार्वेस्ट एक्सपेंसेस, एक बार आपने फसल की कटाई कर ली उसके बाद में जो आपके खर्चे हैं। प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन, यानी कि जो भी प्रोड्यूस आपका हुआ है, जो भी आपने अन्न उत्पादित किया है उसकी मार्केटिंग पर भी खर्चा होता है, उसके लिए भी पैसे ले सकते हैं। Consumption requirement for farmers household, जो किसान का घर है उसमें भी लोग रहते हैं, उनकी भी अपनी खाने पीने की ज़रूरतें होती हैं, उसके लिए। Working capital for maintenance of farm asset and activities allied to agriculture like animal inland fisheries, ठीक है। तो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को भी पूरा करने के लिए जो है लोन की ज़रूरत पड़ सकती है, जिससे वो फार्म का एसेट जो भी फार्म में इक्विपमेंट वगैरह लगे हैं उनको मैनेज करना, साथ ही साथ में एनिमल हस्बेंड्री वगैरह हो गया, फिशरीज वगैरह मैनेज करना, उन सब के लिए भी पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ उस पर्पज़ के लिए भी लोन लिया सकता है। Investment credit requirement for agriculture and allied activities like pump set, sprayer, dairy animal. तो इसके अलावा इन्वेस्टमेंट क्रेडिट के लिए भी जो है आप लोन ले सकते हैं। इसमें एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या एलाइड एक्टिविटी जैसे एलाइड एक्टिविटीज़ में जैसे मछली पालन, मुर्गी पालन, ये सब चीज़ों के लिए उसमें आप पंप सेट खरीद सकते हैं, स्प्रेयर खरीद सकते हैं, डेयरी एनिमल्स खरीद सकते हैं। इन्हें इन्वेस्टमेंट कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि ये बाद में कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करके आपको देंगे। जो कंपोनेंट एफ पर है, ये वाला जो कंपोनेंट है, ये लॉन्ग टर्म क्रेडिट लिमिट का पोर्शन होता है, बाकी के सारे के सारे शॉर्ट टर्म क्रेडिट लिमिट का पोर्शन होते हैं। यानी कि जो आपकी केसीसी की लिमिट होगी उसमें दो पोर्शन होंगे, एक शॉर्ट टर्म क्रेडिट लिमिट और एक long term credit limit. Long term में आपका ये वाला पोर्शन आता है इन्वेस्टमेंट क्रेडिट वाला, बाकी सारे के सारे शॉर्ट टर्म क्रेडिट में ही आते हैं। बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की, तो लगभग लगभग सभी लोग एलिजिबल होते हैं फ्रेंड, सारे किसान, चाहे अकेले हो चाहे ज्वाइंट में हो करके हो, जिनके पास खेती है, टेनेंट फार्मर हो गए, ओरल लेसी हो गए, शेयर क्रॉपर्स हो गए, सेल्फ हेल्प ग्रुप हो गए, ज्वाइंट लाइबिलिटी ग्रुप हो गए किसानों के, ठीक है, ये सभी जो है किसान क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल होते हैं। क्रेडिट लिमिट और लोन अमाउंट का फिक्सेशन कैसे किया जाता है, तो केसीसी के तहत जो है क्रेडिट लिमिट को फिक्स करने के लिए मेथड है all farmers other than marginal farmer. तो ए पार्ट में हम बात करेंगे उन सभी किसानों की जो मार्जिनल किसान नहीं, मार्जिनल किसान को छोड़ करके बाकी सब के बारे में हम पार्ट ए में बात करेंगे और मार्जिनल किसानों के बारे में हम पार्ट बी में बात करेंगे। यहाँ पर आएगा फ्रेंड्स, मार्जिनल किसानों के लिए हम पार्ट बी में बात करेंगे। थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, तो आइए समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम समझने जा रहे हैं कि लिमिट क्या रहेगी, यानी कि केसीसी आप देने जा रहे हो किसी व्यक्ति को, मान लेते हैं उसके बाद में चार बीघे खेत है, तो कितना लोन वो ले सकता है, काइंड ऑफ that, उसकी लिमिट की फिक्सेशन की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के फीचर की बात करें तो ये एक इनोवेटिव क्रेडिट डिलीवरी मैकेनिज्म है, जिससे किसानों को समय से और बिना किसी परेशानी के लोन मिल जाता है, ठीक है। पूरे देश में इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, जिसमें RRB, commercial bank, cooperative bank भी काम कर रहे हैं। बैंकर्स के द्वारा और फार्मर्स के द्वारा स्कीम को एक्सेप्ट भी किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया इस केसीसी स्कीम को रिव्यू करने के लिए और उस वर्किंग ग्रुप की रिकमेंडेशन के आधार पर कुछ सर्टन गाइडलाइंस इशू की गई हैं। पहला, एप्लीकेबिलिटी की अगर बात करें तो रिवाइड केसीसी जो स्कीम है उसको कमर्शियल बैंकों द्वारा, आरआरबी और कोऑपरेटिव द्वारा इंप्लीमेंट किया जाएगा। उसके बाद में इसमें पर्पज़ और ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करें तो केसीसी जो है, किसान क्रेडिट कार्ड जो स्कीम है वो समय पर है ना और पर्याप्त मात्रा में लोन प्रोवाइड करना चाहता है बैंकिंग सिस्टम से, ताकि किसान अपनी खेती वगैरह कर सकें। इसमें किसानों की किन किन ज़रूरतों को पूरा किया सकता है, तो पहला थोड़े समय के लिए क्रेडिट की ज़रूरत पड़ती है, जब आपको मतलब फसल की बुआई वगैरह करनी है तो उसके लिए लोन ले सकते हैं। एक बार फसल की कटाई हो गई तो उसमें जो खर्चे हैं उसके लिए लोन ले सकते हैं, केसीसी ले सकते हैं। जो आपने प्रोड्यूस किया है, जो भी प्रोडक्ट आपने बनाया है उसकी मार्केटिंग के लिए लोन ले सकते हैं। घरेलू जो किसान हैं उनके घर में जो लोग रहते हैं उनके भी अपने आटा दाल और इन सब चीज़ों के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। फार्म जो आपका जो फार्म है उसको मेंटेन करने के लिए वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। उसके बाद में इन्वेस्टमेंट क्रेडिट के तौर पर आप एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटी के लिए भी लोन ले सकते हैं, जैसे आप पंप सेट खरीदें, स्प्रेयर खरीदें, ट्रैक्टर खरीदें, डेयरी एनिमल्स वगैरह परचेज करें, इन सब के लिए भी आप लोन ले सकते हैं। तो ये जो एफ वाला कंपोनेंट है ये पार्ट होता है लॉन्ग टर्म क्रेडिट लिमिट का, बाकी के सारे के सारे ए से लेकर के ई तक आपके शॉर्ट टर्म क्रेडिट लिमिट के पार्ट होते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो सभी किसान, self help group, joint liability group, ठीक है, share cropper, oral lessee, tenant farmers, ये सभी जो है केसीसी के लिए एलिजिबल होते हैं। फिर हमने बात की fixation of credit limit, loan amount, कितना अमाउंट तक का हम लोन दे सकते हैं, तो केसीसी के तहत हम लिमिट सेट कर सकते हैं, क्रेडिट लिमिट आप सेट कर सकते हैं। पहला पोर्शन हम बात करेंगे सभी किसानों को सिवाय, यानी कि मार्जिनल किसानों को छोड़ करके। मैंने आपको बताया मार्जिनल किसान वो होता है जिसके पास में एक हेक्टेयर तक की ज़मीन होती है, उसे मार्जिनल किसान कहते हैं। तो उनको छोड़ करके बाकी सभी किसानों के लिए तो short term limit to be arrived for first year, यानी कि फर्स्ट ईयर के लिए कैसे आएगी लिमिट, उसके बाद में सेकेंड ईयर और सब्सिक्वेंट ईयर के लिए कैसे आएगी। जनरली ये पाँच साल के लिए केसीसी बनाई जाती है, ठीक है। तो हम पाँच साल की बात करेंगे तो शॉर्ट टर्म लिमिट जो है फर्स्ट ईयर के लिए कैसे आएगी, for farmers raising single crop in year, अगर एक फसल उगा रहा है तो उसके लिए scale of finance for the crop होगा। स्केल ऑफ फाइनेंस कितना है ये डिसाइड किया जाएगा, scale of finance for crop decide किया जाएगा किसके द्वारा, डिस्ट्रिक्ट लेवल की टेक्निकल कमेटी के द्वारा। मल्टीप्लाइड बाई कितना एरिया में आपने कल्टीवेशन किया हुआ है। मान लो किसी ने कहा कि एक हज़ार रुपये जो है क्रॉप का वो है फाइनेंस का स्केल है एक हज़ार, तो मल्टीप्लाइड बाई मान लो अगर तुमने दो एकड़ बोया है तो दो से मल्टीप्लाई कर दो, दस एकड़ बोया है तो दस से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। अभी समझिए, फार्मूला याद रखने की जरूरत नहीं पड़ी, बहुत आसान है, आपको सब समझ में आएगा। थोड़ा ऐसे समझ लीजिए, अभी मैं एग्जाम्पल्स इसको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। Plus ten percent of limit toward post harvest. अब ये जो ये जो ये जो अमाउंट निकल करके आया है आपका, कौन सा, scale of finance multiplied by area cultivated, इसका दस परसेंट पोस्ट हार्वेस्ट खर्चे के लिए रख लीजिए, हाउस होल्ड कंजम्पशन वगैरह के लिए रख लीजिए। ट्वेंटी परसेंट जो है इसी इसी लिमिट का twenty percent towards repair and maintenance for farm asset, crop insurance वगैरह के लिए, personal accidental insurance, asset insurance के लिए भी रख लीजिए, ठीक है। नहीं समझ में आएगा कोई बात नहीं है, आइए एग्जाम्पल पर चलते हैं तो अभी समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आ, वो सब बाद में पढ़ेंगे, पहले ये समझिए। देखिए किसान है वो क्या कर रहा है, एक एकड़ में धान पैडी लगा रहा है, धान लगा रहा है और एक एकड़ में गन्ना बो रहा है। धान लगाने में उसकी ग्यारह हज़ार की लागत है एक एकड़ में, और पैडी के या सॉरी शुगर केन के लिए बाईस हज़ार रुपये है। ये कैसे डिसाइड हुआ? ये जो है आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल टेक्निकल कमेटी द्वारा डिसाइड किया गया कि हाँ एक एकड़ में धान की बुआई के लिए जो स्केल ऑफ फाइनेंस है वो ग्यारह हज़ार रुपये का है। क्लियर हो गई बात, ग्यारह हज़ार कहाँ से आया? ये district level technical committee decide करेगी। अब यहाँ एक ही एकड़ है, अगर इसी जगह चार एकड़ होता तो ग्यारह हज़ार मल्टीप्लाइड बाई चार भी हो जाता, ये भी हमें क्लियर हो गया। ठीक है, तो कुल मिलाकर के कितने रुपए लग गए? तैंतीस हज़ार रुपये हमें लगेंगे धान प्लस शुगर केन बोने के लिए, प्लस दस परसेंट उसमें ऐड करिए post harvest house hold expense और कंजम्पशन के लिए, यानी कि फसल कटने के बाद में घर में जो खर्चे होते हैं खाने पीने में दस परसेंट और लग जाएगा, यानी तैंतीस हज़ार रुपये का ten percent, thirty three thousand का टेन परसेंट, तैंतीस सौ रुपये और लग गए। प्लस बीस परसेंट ऐड करिए टुवर्ड फार्म मेंटेनेंस, फार्म को मेंटेन करने के लिए बीस परसेंट और लगेगा, किसका? इसी तैंतीस हज़ार का, तो बीस परसेंट कितना होगा फ्रेंड, जो है छियासठ सौ रुपये हो गए। जोड़ डालिए ये सारी चीज़ें, बयालीस हज़ार नौ सौ रुपये हो गए। टोटल क्रॉप लोन लिमिट, ध्यान दीजिएगा क्रॉप लोन लिमिट ये निकल करके आई। थोड़ा बहुत अब समझ में आया होगा। अब अगर मैं वापस आऊँ, अभी मैं इसको कवर करता चलूँगा, लेकिन दोनों को मिला करके चलते हैं तो की चीज़ें क्लियर रहेंगी। अब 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 आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कह रहा था। Scale of finance for crop का मतलब ये कहा गया कि पैडी की जो है अगर बुआई की जाती है तो एक एकड़ के लिए ग्यारह हज़ार रुपये हम रखेंगे। मल्टीप्लाइड बाई कितने एरिया में आपने कल्टीवेशन किया, तो एक एकड़ में किया तो मल्टीप्लाई एक से कर दिया, प्लस जितना आया, ठीक है, जितना आपका ये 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 अमाउंट निकल कर गया उसका टेन परसेंट आप रख लीजिए फसल की कटाई के बाद में घर में खर्चे वगैरह होते हैं उसके लिए, प्लस ये जो अमाउंट आया है उसका ट्वेंटी परसेंट आप रख लीजिए फार्म के एसेट मेंटेन, क्रॉप के इंश्योरेंस और इन सब कामों के लिए। फिर ये सारा जोड़ डालिए, ये टेन परसेंट प्लस ये ट्वेंटी परसेंट प्लस ये मेन अमाउंट, और ये आपका फर्स्ट ईयर के लिए क्रॉप इंश्योरेंस का अमाउंट निकल करके आ जाएगा। Second year and subsequent year के लिए क्या होता है, first year limit for crop cultivation purpose arrived as at as above plus ten percent of limit toward cost escalation increase in the scale of finance for every successive year, second, third, fourth and fifth year. Estimated term loan component of the tenure of Kisan credit card that is five year. अब देखिए फिर थोड़ी बातें नहीं समझ में आ रही, मैं समझाता हूँ क्या होगा। मान लो जैसे यहाँ कहा गया कि आपको फर्स्ट ईयर में पचास हज़ार रुपये का क्रॉप इंश्योरेंस लोन मिलेगा। क्या मिलेगा? पचास हज़ार रुपये क्रॉप इंश्योरेंस। तो नेक्स्ट ईयर के लिए क्या करना है, इस पचास हज़ार में टेन परसेंट इंक्रीज कर लीजिए सेकेंड ईयर के लिए, तो कितना हो जाएगा पचास हज़ार का दस परसेंट, पाँच हज़ार। तो अब आपको अगले साल सेकेंड ईयर में पचपन हज़ार रुपये का लोन मिलेगा। थर्ड ईयर में कितना होगा, इस पचपन हज़ार का टेन परसेंट इंक्रीज करिए, क्योंकि वो कह रहा है कि जो दाम बढ़ जाएगा या मान लो जो है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह बढ़ जाए उसके लिए टेन परसेंट इंक्रीज आपको दिया जा रहा है। तो अब इसमें पचपन हज़ार में पचपन सौ रुपये जोड़ दीजिए, तो ये मेरे ख्याल से हो जाएगा साठ हज़ार पाँच सौ रुपये आपको थर्ड ईयर में मिल जाएगा। इस तरीके से टेन टेन परसेंट बढ़ता हुआ चला जाएगा। प्लस आपको टर्म लोन कंपोनेंट भी जोड़ना होगा। देखिए ये क्रॉप लोन कंपोनेंट है जो हम यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं, प्लस टर्म लोन कंपोनेंट, दोनों कंपोनेंट मिला करके ही आपकी केसीसी की लिमिट डिसाइड होती है। जब चैप्टर शुरू हुआ था, है ना, तो वहीं पर ही हमने बात की थी क्रॉप लोन वो होता है जब आपको ख-, फसल पैदा करने के लिए जाता है। टर्म लोन वो होता है जो इन्वेस्टमेंट के लिए आपको ट्रैक्टर खरीदना है, आपको कल्टीवेटर खरीदना है, और उसके बाद में आपको मान लीजिए स्प्रेयर खरीदना है, आपको ट्यूबवेल लगवानी है, उन सब चीज़ों के लिए लोन दिया जाता है। ठीक है, थोड़ा समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, एग्जाम्पल देखिए और समझ में आएगा। देखिए अब इन्होंने कहा कि फर्स्ट ईयर के लिए, फर्स्ट ईयर के लिए आपको समझ में आ गया था तैंतीस हज़ार रुपये कैसे आए थे, ग्यारह हज़ार रुपये धान की बुआई के लिए, बाईस हज़ार रुपये आपके गन्ने की बुआई के लिए, टोटल मिला के तैंतीस हज़ार रुपये लगे। इस तैंतीस हज़ार का टेन परसेंट हमने मान लिया कि और खर्चा हो जाएगा आपकी फसल जब कटेगी उसके बाद में घर में खाने पीने के लिए तैंतीस सौ रुपये आपको और दिए, और जो आपने, अ, खेती वगैरह करी हुई उसमें जो एसेट्स वगैरह हैं उनको मेंटेन करने के लिए ट्वेंटी परसेंट और दिया गया तैंतीस हज़ार का, तो छियासठ सौ और दिया गया। कुल मिलाकर के बयालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपको फर्स्ट ईयर की जो लिमिट बनती है वो ये बनती है। अभी ये दिया नहीं जाएगा फ्रेंड्स, ओके, केसीसी की लिमिट फाइनल लिमिट होती है, बट आपको बताया जा रहा है कि ये लिमिट होगी, ओके। उसके बाद में सेकेंड ईयर की क्या स्थिति बनेगी, सेकेंड ईयर में आपको जो ये लिमिट है इसका टेन परसेंट इंक्रीज मिलेगा। कितना मिलेगा इंक्रीज? इसका टेन परसेंट, तो बयालीस हज़ार नौ सौ लगभग तैंतालीस हज़ार रुपये है, उसका टेन परसेंट कितना हो जाएगा तैंतालीस रुपये लगभग आप अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं, इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है, ओके। तो तैंतालीस सौ रुपये, बयालीस हज़ार नौ सौ में तैंतालीस सौ रुपये और जोड़ देंगे तो ये सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये हो जाएगा। समझिए आप, फर्स्ट ईयर में कितना था बयालीस हज़ार नौ सौ, उसके अंदर टेन परसेंट इसका कितना हुआ तैंतालीस सौ रुपये, जोड़ने पर कितना आया सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये। उसके बाद में थर्ड ईयर के लिए क्या करना है, फिर से इसका टेन परसेंट निकालिए, तो सैंतालीस हज़ार दो सौ का टेन परसेंट सैंतालीस सौ रुपये मान लीजिए, सैंतालीस हज़ार दो सौ में सैंतालीस सौ रुपये ऐड कर दीजिए, इक्यावन हज़ार नौ सौ रुपये हो गए। इक्यावन हज़ार नौ सौ का टेन परसेंट निकालिए अगले साल के लिए, तो ये हो जाएगा लगभग बावन सौ रुपये, ठीक है, बावन सौ रुपये इसका टेन परसेंट हो जाएगा। अब बावन सौ रुपये इक्यावन हज़ार नौ सौ में जोड़ देंगे तो सत्तावन हज़ार सौ रुपये हो जाएगा। अब सत्तावन हज़ार सौ रुपये का अगेन टेन परसेंट निकाल लीजिए तो ये आ जाएगा सत्तावन सौ रुपये, इसको इसमें जोड़ दीजिए तो बासठ हज़ार आठ सौ रुपये निकल करके आ जाते हैं, सॉरी तिरसठ हज़ार आठ सौ रुपये आपके, हाँ बासठ हज़ार आठ सौ या टोटल तिरसठ हज़ार रुपये आपके बन जाते हैं। समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट मैथमेटिक्स नहीं है, ठीक है। कैसे करते हैं, पहले साल का मान लो जो है बयालीस हज़ार नौ सौ रुपये आया, तो सेकेंड ईयर का कितना होगा, सेकेंड ईयर का ये जो बयालीस हज़ार नौ सौ इसका टेन परसेंट निकालना है, कितना आया मान लो बयालीस हज़ार बयालीस सौ नब्बे आएगा, इसको तैंतालीस सौ मान लो। अब इस बयालीस हज़ार नौ सौ में तैंतालीस सौ रुपये आप जोड़ दीजिए, ठीक है, तो अभी आपका सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये हो जाएगा। अब इसमें थर्ड ईयर का निकालना है तो इसका टेन परसेंट, इसका टेन परसेंट कैलकुलेट करने का, ठीक है, तो ये लगभग सैंतालीस सौ रुपये आ जाएगा। अब ये सैंतालीस सौ रुपये इसमें सेकेंड ईयर के में जोड़ दीजिए, तो ये जब सैंतालीस सौ रुपये इसमें जोड़ देंगे तो ये आपका इक्यावन हज़ार नौ सौ रुपये आ जाएगा। और इस, इसी तरीके से आप पाँचों साल का निकाल सकते हैं, तो कोई ज़्यादा डिफिकल्ट मैथमेटिक्स है नहीं। लेकिन केसीसी की लिमिट यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। ये आपके क्रॉप इंश्योरेंस का, there are two parts, crop sorry crop loan component है और एक और पार्ट होता है Term loan component, okay, crop loan component है और टर्म लोन कंपोनेंट है, ठीक है, दोनों को मिला करके क्रॉप प्लस टर्म लोन दोनों को मिला करके आपकी केसीसी की लिमिट डिसाइड होती है। अब यहाँ कह रहे हैं फर्स्ट ईयर में one plus one dairy unit और थर्ड ईयर में रिप्लेसमेंट ऑफ पंप सेट, ये कहाँ से आया सर? आपने तो ये तो चलो समझा दिया था, मैं समझ भी गया था, पर वो कहाँ से आया? तो देखिए एजम्पशंस की गई हैं, कुछ सर्टन किसान की स्थिति का एजम्पशन किया गया है। लैंड होल्डिंग इनकी दो एकड़ है, जिसमें से एक एकड़ में गन्ना, एक एकड़ में इन्होंने धान बोया हुआ है, पैडी वन एकड़ में, ठीक है। उसके बाद में यहाँ लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि scale of finance plus crop insurance का टोटल खर्चा ग्यारह हज़ार रुपये है। उसके बाद में इन्वेस्टमेंट और एलाइड एक्टिविटीज़ भी ये करेंगे, यानी इन्वेस्टमेंट और एलाइड एक्टिविटी मतलब टर्म लोन वाली बात हो गई। ये क्या करेंगे, establishment of one plus one dairy unit in first year, पहले साल में वन प्लस वन का मतलब दो जानवर होंगे, कितने? दो जानवर होंगे, और एक जानवर की कास्ट बीस हज़ार रुपये है, तो अगर एक जानवर की बीस हज़ार है तो दो जानवर की चालीस हज़ार रुपये कॉस्ट हो जाएगी। यही बोल रहा है one plus one dairy unit का मतलब दो डेयरी लगेंगी, ठीक है। Replacement of pump set in third year, अब तीसरे साल में इसको अपना पंप सेट रिप्लेस करना पड़ेगा, उसके लिए भी तीस हज़ार रुपये चाहिए, तो ये भी टर्म लोन का पार्ट हो गया, ठीक है। तो ये तीस हज़ार यहाँ से आए, चालीस हज़ार यहाँ से निकल करके आया। मेरे ख्याल से अब आपको क्लियर हुआ कि चालीस हज़ार कैसे आया, चूँकि उसे दो जानवर लेने हैं, एक जानवर का बीस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट है तो चालीस हज़ार रुपये हो गए। पंप सेट के रिप्लेसमेंट की बात करें तो तीस हज़ार रुपये pump set replace, pump set replace करने के लिए चाहिए, कुल मिलाकर के सत्तर हज़ार रुपये टर्म लोन का पार्ट हो गया। अब जो आपकी मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट या किसान क्रेडिट कार्ड की लिमिट होगी वो हो जाएगी आपका जो क्रॉप लोन का तिरसठ हज़ार रुपये हैं और प्लस सत्तर हज़ार रुपये आपके टर्म लोन के हैं, कुल मिलाकर के एक लाख तैंतीस हज़ार रुपये आपको जो है केसीसी के तौर पर मिल जाता है, ठीक है। मैंने ब्रांच में वैसे काम नहीं किया है तो मुझे आइडिया नहीं, लेकिन जितना मुझे समझ में आता है ना, ये आपकी लिमिट है, ठीक है, ये आपकी लिमिट होती है, लेकिन ये चलती इसी पैटर्न में है, मतलब कि पहले साल आप बयालीस हज़ार नौ सौ निकाल पाएंगे, दूसरे साल सैंतालीस हज़ार दो सौ, है ना, ऐसे क्रम में वो हर साल टेन टेन परसेंट बढ़ती जाती है, ओके। तो या आप लोगों को ज़्यादा आइडिया हो तो मुझे गाइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये बात आपको समझ में आ गई होगी। मेरा उद्देश्य है फंडा आपको क्लियर कर देना। कई जगहों पर आप, बाकी कई जगहों पर आप लोग खुद काम करते हैं तो आपको मेरे से कहीं ज़्यादा, भाई जो केसीसी का लोन बांट रहा है दिन भर, उसकी नॉलेज मेरी नॉलेज से कहीं बेहतर होगी, okay. For farmers raising more than one crop in a year the limit for to be fixed as above, ठीक है। तो बस ध्यान रखिएगा, अगर एक से ज़्यादा क्रॉप ले रहे हैं तो भी यही सेम कॉन्सेप्ट यूज होता है, उसके लिए कोई अलग से फंडा नहीं है, सेम कॉन्सेप्ट यूज होगा, जैसा कि सिंगल क्रॉप के लिए मल्टीपल क्रॉप के लिए सेम ही फंडा यूज होता है, ठीक है। Term loan for investment toward land development, minor irrigation, purchase of farm equipment and allied agriculture activity. Term loan किन किन चीज़ों के लिए मिलता है? आपको लैंड डेवलपमेंट के लिए मिल सकता है, इरिगेशन के लिए मिल सकता है, फार्म इक्विपमेंट खरीदने के लिए मिल सकता है, एलाइड एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए आपको मिल सकता है, ठीक है। मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट क्या होगी? Short term loan limit arrived for fifth year, पाँचवें साल में शॉर्ट टर्म लोन लिमिट कितनी होगी, प्लस उसमें लॉन्ग टर्म लोन का जो रिक्वायरमेंट है उसको दोनों को जोड़ देते हैं तो उसे ही मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट जो है केसीसी की लिमिट भी कह सकते हैं इसे, केसीसी की लिमिट या इसी को मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट। तो इसके लिए जो पाँचवें साल का फिफ्थ ईयर का जो शॉर्ट टर्म लिमिट है और प्लस जो है यानी क्रॉप लोन की लिमिट है क्रॉप लोन की, और प्लस जो है दूसरा वाला लॉन्ग टर्म लोन की जो लिमिट है, इन्हीं दोनों को जोड़ करके ये पूरी कहानी मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट की बनती है। एग्जाम्पल आपके सामने है, मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में हमें दोबारा डिस्कस करने की एज सच नीड है। क्यों नहीं ज़रूरत है? क्योंकि अगला एग्जांपल लगभग लगभग वैसे ही सेम है, थोड़ा सा यहाँ कॉन्सेप्ट चेंज होगा और ये ज़रा सा कॉम्प्लेक्स होता है। मार्जिनल फार्मर्स के लिए हमें थोड़ा सा ट्रिकी होगा इसका कैलकुलेशन, लेकिन कर ले जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। अब flexible limit of ten thousand to fifty thousand to be provided as flexi KCC, यानी फ्लेक्सी केसीसी का कॉन्सेप्ट आया जिसमें जो है फ्लेक्सिबल लिमिट मार्जिनल फार्मर के लिए दस हज़ार से पचास हज़ार रुपये की सेट की गई बेस्ड ऑन लैंड होल्डिंग, कितना लैंड उनके पास है, कौन सी क्रॉप वो ग्रो कर रहे हैं, इंक्लूडिंग पोस्ट हार्वेस्ट खर्चे, वेयर हाउस स्टोरेज का खर्चा, related credit need and other farm expenses, consumption need plus small term loan investment like purchase of farm equipment, establishing mini dairy, backyard poultry as per assessment of branch manager without relating to the value of land. तो बोल रहे हैं कि मार्जिनल फार्मर के लिए दस हज़ार से पचास हज़ार रुपये तक की हम लिमिट सेट कर सकते हैं depending upon the land holding, कितनी क्रॉप वो ग्रो करते हैं, वाटर स्टोरेज के लिए कितनी उन्हें क्रेडिट की ज़रूरत है, कितना घर में खर्चा हो जाएगा। उसके अलावा छोटे मोटे इक्विपमेंट खरीदने के लिए अगर वो जो है छोटी मोटी डेयरी खोलना चाहते हैं, घर के पीछे जो है बैकयार्ड में अपने जो है मुर्गी पालन करना चाहते हैं, तो इन सब के लिए ब्रांच मैनेजर असेस करेगा कि कितना लोन दे सकते हैं। लेकिन ये कितनी लैंड है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है कि हाँ कितनी मुर्गी पालोगे उसका जो है लैंड से कोई लेना देना नहीं, कहने मतलब यहाँ पर है। Okay, composite KCC limit is to be fixed for period of five year on this basis. तो पाँच साल के लिए जो है आपकी लिमिट सेट करते हैं my dear friends, है ना। केसीसी की लिमिट पाँच साल के लिए सेट की जाती है। अभी मैंने एग्जाम्पल आपको दिखाया। Wherever higher limit is required due to change in cropping pattern or scale of finance, the limit may be arrived as per below. तो जब भी हायर लिमिट की ज़रूरत है क्योंकि अपने क्रॉपिंग पैटर्न वगैरह में स्केल ऑफ फाइनेंस में चेंजेस हुए हैं, तो वो कैलकुलेशन कैसे की जाएगी उसी को यहाँ पर दिखाया गया है। यहाँ मार्जिनल फार्मर है, single crop a year produce कर रहा है। पिछले एग्जाम्पल पूरी कहानी पढ़ा दी थी तो इसमें आपको समझ में आ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर एजम्पशन लेकर शुरू से चलते हैं। कितनी ज़मीन है? एक एकड़ की है। कौन सी खेती करता है? पैडी, ठीक है। उसके लिए कितना खर्चा लगेगा इंश्योरेंस सहित? ग्यारह हज़ार रुपये। उसके बाद में there is no change in crop pattern for five year, पाँच साल तक कोई भी चेंजेज नहीं, वही पैडी उगाता रहेगा। Allied activity to be financed one non milch animal, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि एक मिल्च एनिमल जो है पंद्रह हज़ार रुपये का ये नॉन मतलब एलाइड एक्टिविटी के तौर पर भी रखेंगे। तो कहने मतलब ये धान बोएंगे और प्लस जो है एक जानवर भी अपने पास रखेंगे। अब आपको बताना है केसीसी की लिमिट क्या होगी, लेकिन ध्यान रखिएगा ये केसीसी की लिमिट आप मार्जिनल किसान के लिए कैलकुलेट करें तो ये थोड़ा अलग से अलग कैलकुलेशन होता है, ज़रा सा देखिएगा। देखिए एक एकड़ जो है पैडी उगाने के लिए आपको कितने रुपए लगेंगे? ग्यारह हज़ार रुपये लगेंगे। उसके बाद में दस परसेंट क्या लगेगा आपको हाउस होल्ड कंजम्पशन और इन सब के लिए ग्यारह सौ रुपये हो गए।
बीस परसेंट आपको फार्म के मेंटेनेंस के लिए बाईस सौ रुपये। तो ये इतनी कैलकुलेशन तो पिछली वाली ही है, ठीक है। उसके बाद इनको सारा जोड़ दिया तो हमारा आ गया चौदह हज़ार तीन सौ रुपये। अगर आप ध्यान दीजिए पिछली बार भी यही चौदह हज़ार तीन सौ रुपये ही थे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा एक चेंज है कि जो जो टर्म लोन का कंपोनेंट है फ्रेंड्स वो यहीं जोड़ देते हैं, फर्स्ट ईयर के लिए ही जोड़ देते हैं। वहाँ क्या था, टर्म लोन का कंपोनेंट पाँच साल का पहले हमने कैलकुलेशन किया था क्रॉप का, और उसके बाद में टर्म लोन कंपोनेंट को सबसे लास्ट में जोड़ा था। यहाँ पर बस यही इतनी जो है थोड़ी सी डिफरेंसेस आते हैं कि हम टर्म लोन का जो कंपोनेंट है उसको जो है फर्स्ट ईयर में ही ला करके जोड़ देते हैं। तो देखो चौदह हज़ार तीन सौ रुपये तुम्हारी लिमिट बनी और प्लस तुम पंद्रह सौ रुपये कहाँ से एक मिल्च एनिमल जो आप खरीदना चाहते हो उसके पंद्रह हज़ार रुपये लगेंगे, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, एक ही चाहिए तो पंद्रह हज़ार वो हो गए। तो कुल मिलाकर के पहले साल की लिमिट आपकी उनतीस हज़ार तीन सौ हो गई, यानी कि तुम्हारा क्रॉप वाला और प्लस मिल्च एनिमल का। लेकिन आगे की कैलकुलेशन वैसे ही चलेगी। देखिए मैं समझाता हूँ कैसे चल रही है। देखो चौदह हज़ार तीन सौ पकड़ लो, क्यों पकड़ना है, क्योंकि इसी पर ही टेन परसेंट इंक्रीमेंट होगा, प्लस इसने पंद्रह हज़ार रुपये और जुड़वा दिए हमको, चलो जुड़वा दिया कोई बात नहीं, उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये मेरी पहले साल की लिमिट हो गई। अगर आ, मैं मार्जिनल फार्मर ना होता तो उस बंदे की लिमिट सिर्फ चौदह हज़ार तीन सौ ही होती, इससे ऊपर ना होती, क्योंकि ये पंद्रह हज़ार लास्ट में जा करके जुड़ता, लेकिन मार्जिनल फार्मर है तो उसको पंद्रह हज़ार अभी दे दिया गया, तो उनतीस हज़ार तीन सौ उसकी लिमिट हो गई। लेकिन जो सेकेंड ईयर का कैलकुलेशन करना है माय डियर फ्रेंड्स, वो सिर्फ चौदह हज़ार तीन सौ का टेन परसेंट बढ़ाएंगे बस, जानवर की कीमत नहीं बढ़ाएंगे। टेन परसेंट चौदह हज़ार तीन सौ का हो जाएगा फ्रेंड्स चौदह सौ तीस, लेकिन इसको चौदह सौ ही मान लीजिए आप, ओके। चौदह हज़ार तीन सौ में से अब देखिए चौदह हज़ार तीन सौ था प्लस चौदह सौ रुपये इसके और बढ़ गए, तो जीरो जीरो सेवन पंद्रह हज़ार सात सौ रुपये आपके तैयार हो गए किसके, सेकेंड ईयर के लिए क्रॉप वाले, और प्लस पंद्रह हज़ार का जानवर आपका साथ साथ चला ही रहेगा, पंद्रह हज़ार का जानवर आपका तो तीस हज़ार सात सौ रुपये अगले साल की लिमिट हो जाएगी। सात सौ तीस ले लिया, कोई बात नहीं, यहाँ इन्होंने क्या किया चौदह सौ तीस ले लिया है, दैट इज ओके, मैनेजेबल होगा, कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है। अगर आप चाहें तो वो कर लीजिए, मतलब अप्रॉक्सीमेशन कर लीजिए, अदरवाइज ऐसे ही ले लीजिए। तो तीस हज़ार सात सौ तीस रुपये टोटल आपको my dear friend second year के लिए आपको मिल जाएंगे। समझ में आया कैलकुलेशन क्या डिफरेंसेस आए हैं, ठीक है। अब क्या होगा, अब थर्ड ईयर सेकेंड ईयर में तीस हज़ार सात सौ तीस रुपये की डिमांड बनी, लेकिन थर्ड ईयर के लिए जो आप टेन परसेंट इंक्रीज करेंगे वो पंद्रह हज़ार सात सौ तीस या पंद्रह हज़ार सात सौ पर करेंगे, ये वाले अमाउंट पर जो क्रॉप इंश्योरेंस का पार्ट है उसका टेन परसेंट इंक्रीज करेंगे। तो अब ये हो जाएगा पंद्रह सौ सत्तर, तो हम इसे सोलह सौ मान लेते हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर सोलह सौ रुपये। इसका मतलब ये हुआ कि तीस हज़ार सात सौ तीस में सोलह सौ रुपये हमें बढ़ाने हैं, लेकिन अगर ऐसे बढ़ाओगे तो कन्फ्यूज रहोगे, तो बेहतर है कि हम पंद्रह हज़ार सात सौ में से में सोलह सौ और बढ़ा दें और प्लस पंद्रह हज़ार रुपये वो जो जानवर का खर्चा है वो उसको अलग लेते हुए चलें। क्यों क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अगले साल फिर इस वाले अमाउंट का टेन परसेंट बढ़ाना है। अगर मैं टोटल यहीं जोड़ दूंगा तो आपको फिर ये अमाउंट दोबारा निकालनी पड़ेगी। तो पंद्रह हज़ार सात सौ में से मैं सोलह सौ और जोड़ देंगे अगर आप, ठीक है, तो ये बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएँगे। कितने हो जाएँगे? बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये। अब अगले साल का कैलकुलेट करना है तो क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, अगेन हमारा ये जो इसमें हमने जोड़ा था सत्रह, हाँ सत्रह हज़ार तीन सौ रुपये आए थे ये, यहाँ पर हमने जोड़ा था ना, ये जो है कितना आया था हमारा, हमने जोड़ा ही नहीं, चलो कोई बात नहीं है, सत्रह हज़ार तीन सौ रुपये आया हुआ था। ठीक है, सत्रह हज़ार तीन सौ रुपये का दस परसेंट आप बढ़ाएंगे तो ये हो जाएगा, देखिए सत्रह हज़ार तीन सौ का सत्रह सौ तीस बढ़ेगा तो कुल मिलाकर के उन्नीस हज़ार तीस रुपये हो जाएंगे और प्लस पंद्रह हज़ार वो जानवर वाले लगे ही रहेंगे, तो इसको दोनों को जोड़ने पर चौंतीस हज़ार तीस रुपये हो जाएंगे। अगले साल जाने के लिए इसका दस परसेंट फिर बढ़ाइए तो उन्नीस हज़ार तीस रुपये का दस परसेंट उन्नीस सौ रुपये हो जाएगा। उन्नीस सौ रुपये में, ठीक है, उन्नीस हज़ार तीन सौ में उन्नीस सौ रुपये और जोड़ दीजिए, उन्नीस हज़ार तीन सौ में उन्नीस सौ रुपये और जोड़ दीजिए तो आपका आ जाएगा बीस हज़ार नौ सौ तीस। कितना आ जाएगा? बीस हज़ार नौ सौ तीस और प्लस पंद्रह हज़ार ये कंपोनेंट पहले से ही लगा हुआ है तो ये आ जाएगा पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस। तो कुल मिलाकर के छत्तीस हज़ार रुपये का लोन सैंक्शन किया जाएगा। ठीक है, समझ में आया? इसका कैलकुलेशन का थोड़ा सा स्टाइल अलग है। देखिए ग्यारह हज़ार रुपये जो है गन्ने का खर्चा था, ग्यारह सौ रुपये जो है उसका जो कंजम्पशन और पोस्ट हार्वेस्ट के लिए लिया, बीस परसेंट यानी बाईस सौ रुपये हमने ले लिया फार्म के एसेट को मेंटेन करने का। टोटल मिला करके चौदह हज़ार तीन सौ रुपये हमारी रिक्वायरमेंट बन गई फर्स्ट ईयर की क्रॉप लोन की। किसकी बन गई? क्रॉप लोन की। प्लस पंद्रह हज़ार रुपये फ्रेंड्स हो गए किसके? लॉन्ग टर्म लोन यानी कि जो जानवर खरीदना था। कुल मिलाकर के इसको जोड़ेंगे तो उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट ईयर का लिमिट। अब सेकेंड ईयर की कैलकुलेशन के लिए फ्रेंड्स क्या करना है हमें, ये जो पोर्शन है इसका दस परसेंट हम बढ़ाएंगे। किसके लिए? सेकेंड ईयर के लिए। तो इसका दस परसेंट आप बढ़ाओगे तो ये चौदह हज़ार तीन सौ है तो इसका हो जाएगा चौदह सौ तीस रुपये। ठीक है, प्लस पंद्रह हज़ार वैसे का वैसा ही रहेगा। तो अब अगर इसको आप जोड़ो इसमें चौदह हज़ार तीन सौ प्लस चौदह सौ तीस, मैं इसको जोड़ता हूँ फ्रेंड जो है थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं इधर कैलकुलेटर यूज कर रहा हूँ तो अगर समय लगे तो घबराएं नहीं। चौदह हज़ार तीन सौ प्लस चौदह सौ तीस रुपये, ये हो गया पंद्रह हज़ार सात सौ तीस। ये हो गया फ्रेंड जो है पंद्रह हज़ार सात सौ तीस रुपये और प्लस उसी में पंद्रह हज़ार और जोड़ दीजिए, कितना हो गया तीस हज़ार सात सौ तीस रुपये। तीस हज़ार सात सौ तीस रुपये सेकेंड ईयर का निकल आया। अब थर्ड ईयर का निकालने के लिए ये जो अमाउंट है इसका दस परसेंट इंक्रीज करिए, तो ये दस परसेंट जब आप इंक्रीज करेंगे तो पंद्रह सौ सत्तर रुपये हो जाएंगे। मान लीजिए पंद्रह हज़ार सात सौ तीस में पंद्रह सौ सत्तर, तो पंद्रह हज़ार सात सौ तीस प्लस पंद्रह सौ सत्तर, ठीक है, तो सत्रह हज़ार तीन सौ निकल करके आ जाएगा। तो ये फ्रेंड जो है थर्ड ईयर के लिए तो सत्रह हज़ार तीन सौ निकल आएगा, प्लस पंद्रह हज़ार ये वाला कंपोनेंट ऑलरेडी बना रहेगा फ्रेंड। तो सत्रह हज़ार तीन सौ में अगर हम पंद्रह हज़ार जोड़ दें तो ये बत्तीस हज़ार तीन सौ हो जाएगा। मैं एक्चुअल में आपको कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूँ, सिर्फ पढ़ा नहीं जा रहा है, ठीक है। अब हमारे लिए अगले साल का, चौथे साल का इस सत्रह हज़ार तीन सौ का दस परसेंट आप निकालिए तो आ जाएगा सत्रह सौ तीस रुपये। तो अब हम क्या करेंगे, सत्रह हज़ार तीन सौ में सत्रह सौ तीस रुपये हम जोड़ेंगे, सत्रह सौ तीस रुपये, तो उन्नीस हज़ार ये आ जा रहा है फ्रेंड जो है उन्नीस हज़ार तीस रुपये। उन्नीस हज़ार तीस रुपये में ये पंद्रह हज़ार वाला कंपोनेंट ऑलरेडी जो है वो जोड़ दीजिए। तो पंद्रह हज़ार का कंपोनेंट हमने जोड़ दिया तो ये आ गया चौंतीस हज़ार तीस रुपये। कितना? चौंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार तीस रुपये। ये हो गया आपका फोर्थ ईयर का। किस साल का निकाला हमने? चौथे साल का चौंतीस हज़ार तीस रुपये हो गया। अब पाँचवें साल का निकालने के लिए इस उन्नीस हज़ार तीस रुपये का दस परसेंट यानी लगभग उन्नीस सौ रुपये हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, उन्नीस हज़ार तीस रुपये में उन्नीस सौ रुपये और जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारा बीस हज़ार नौ सौ तीस। बीस हज़ार नौ सौ तीस और प्लस पंद्रह हज़ार का कंपोनेंट इसमें और जोड़ देंगे, प्लस पंद्रह हज़ार और जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस। पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस कितना आया? पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस। कुल मिलाकर के छत्तीस हज़ार रुपये हमारी लोन की लिमिट बन गई। यही मैंने आपको कैलकुलेट करके दिखाया है। ओके, तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। ये पंद्रह हज़ार ऐसे बने रहने दीजिए और ये जो कंपोनेंट है इसका दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट हर साल बढ़ाते हुए चले जाइए। वैसे जनरली कैलकुलेशन पूछा नहीं जाता है, पर चीज़ों की समझ तभी होती है जब हम उसको गहराई से समझ लें। इससे क्या है, आपकी केसीसी की समझ बहुत अच्छी हो जानी चाहिए। Okay friend, thank you so much.